नांदेड़ के डॉक्टर शंकरराव चव्हाण सरकारी अस्पताल में मरीजों की मौत का मामला और गंभीर होता जा रहा है। पहले एक ही दिन में 12 शिशुओं समेत 24 लोगों की मौत का आंकड़ा अब बढ़कर 31 तक पहुंच गया है, जिससे पूरे राज्य में अफरा तफरी मच गई है। नांदेड़ के डॉक्टर शंकरराव चव्हाण सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल में 48 घंटे से भी कम समय में 31 मरीजों की मौत हो गई है। सोमवार तक मरने वालों की संख्या 24 थी, जबकि बीती रात सात और मरीजों की मौत हो गई। जानकारी के अनुसार कुल 31 मृतकों में से 16 शिशु है। अस्पताल के डीन से मिली जानकारी का हवाला देते हुए आपको बता दें कि उनमें से कुछ नवजात थे और कुछ गर्भवती महिलाएं भी थी। अन्य सत्तर मरीजों की हालत गंभीर है। कुछ लोगों की मौत अज्ञात जहर संबंधी कारण से हुई है। वहीं मेडिकल कॉलेज नांदेड़ के डीन श्यामराव वाकोड़े ने बताया कि मृतक बच्चे अलग अलग बीमारियों से पीड़ित थे। वयस्कों में 70 से 80 वर्ष की आयु की कुछ मरीज थे जिन्हें मधुमेह, लीवर और गुर्दे की समस्या थी। मरीज आमतौर पर गंभीर स्थिति में यहाँ पर आते हैं, जहाँ उन्होंने दावा किया है कि दवाइयों या डॉक्टरों की कोई कमी नहीं थी। प्राप्त जानकारी के अनुसार सितंबर 30 से लेकर 1 अक्टूबर के बीच पैदा हुए 12 बच्चों की मौत हुई है। नवजात बच्चों के मौत का कारण बताते हुए उन्होंने कहा कि ये सभी बच्चे शून्य से तीन दिन के थे और उनका वजन भी बहुत कम था। उन्होंने कहा कि बाल चिकित्सा विभाग में 142 भर्ती है, जिसमें से 42 की हालत गंभीर है। ऑक्सीजन से लेकर वेंटिलेटर तक सभी की सुविधाएं वहां दी गई है। ये मरीज पड़ोसी जिले हिंगोली, परभनी और वाशिम से आए हैं। वहीं कुछ तेलंगाना के भी मरीज यहाँ पर है, लेकिन उचित कारण अभी तक स्पष्ट नहीं हुआ है। समय समय पर मृतकों की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है, जिससे कुल आंकड़ा देना मुमकिन नहीं है, लेकिन आगे की स्थिति नाजुक होना तय है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ मनीष टेमरी की रिपोर्ट।